दोस्तों आपने प्रोडक्ट तो बहुत सारे ख़रीदे होंगे online भी और offline भी। दोस्तों आज की वीडियो में आपको ये दिखाने वाला हूँ कि मैंने भी एक प्रोडक्ट मैंने ख़रीदा है, कल ही जाके मैंने एक कीबोर्ड में ख़रीद के लेकर आया हूँ और वो वो कीबोर्ड मेरे पास यहाँ पे रखा हुआ भी है, वो भी अभी मैं आपको दिखा दूंगा। और यहाँ पे मेरे पास कुछ ऐसी चीज़ें लिखी हुई हैं जो कि मैंने अपनी लाइफ में इसको एक्सपीरियंस किया हुआ है और आज की इस वीडियो में आपको ये एक्सपीरियंस आपसे शेयर करने वाला हूँ। तो मैं आपको इसमें ये दिखाने वाला हूँ कि इसमें online में हमें क्या बेनिफिट होता है, क्या नुकसान होता है और offline में क्या बेनिफिट क्या बेनिफिट होता है और क्या नुकसान हो जाता है, ठीक है। और तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं offline की। offline में हमें क्या होता है, कोई भी प्राइस टैग दिया रहता है आपके प्रोडक्ट के ऊपर, तो उसका जो प्राइस होता है वो हाई तो रहता है, मगर क्या है कि आपको उसको कम प्राइस में वो मिल जाता है आपको प्रोडक्ट, ठीक है। और online में क्या होता है, उसका प्राइस टैग हाई रहता है और वो मिलता भी हाई में है कि आपको उसमें जो प्राइस होता है वो online के मुकाबले में काफ़ी कम होता है और आपको मतलब काफ़ी कम में मिल भी जाता है मार्केट में। लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ कि online में ज़्यादा होता है और offline में कम होता है, ठीक है। मैं अभी आपको यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट में आपको दे दूँगा। online में हमें गारंटी मिल जाती है तो मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से मिलती है और offline में हमें किस तरीके से नहीं मिलती है और किस तरीके से मिलती है। अगर आप उनसे गारंटी वारंटी की बात करते हो तो आपको देखना वो कुछ इस तरीके से बात करेंगे कि आपको मतलब वो सर्विस सेंटर से मिलेगी या हमारे यहाँ से, मतलब वो इस तरीके से टाल देते हैं और काफ़ी टोटली मतलब वो यही बताना चाहते हैं कि हमारे शॉप से आपको गारंटी नहीं मिलेगी, वारंटी नहीं मिलेगी, वो ज़्यादातर यही दिखाते हैं, ठीक है। तो वो आपको प्रोडक्ट बेचकर और आपको टाल देते हैं और आपको बता देते हैं कि ये इसकी जो वारंटी है वो आपको सर्विस सेंटर से मिलेगी, आप यहाँ से परचेज़ कर लो और रिपेयर कराने वहाँ चले जाओ, ठीक है। तो इस तरीके से वो बात करते हैं। Online के केस में ये होता है कि अगर आप कोई भी प्रोडक्ट खरीद लेते हो तो आपको कम से कम टेन डेज़ की गारंटी होती है। आप उसको मतलब मंगवा लेते हो और आप उसको यूज़ भी करके मतलब इस तरीके से नहीं कि अगर कोई इसमें डिफेक्टिव पीस निकल जाता है या फिर कुछ भी हो जाता है तो वो रिटर्न हो जाता है, ठीक है। तो online में एक ये फ़ायदा होता है, ये अमेज़न, फ्लिपकार्ट और ये सारी कंपनी ये सब कर लेती है। दस दिन का होता है और थर्टी डेज़ का भी होता है, किसी किसी में होता है। और मैंने देखा एक ये बेनिफिट है online का, क्योंकि इसमें आपके पैसे जो होते हैं बिल्कुल सेफ़ होते हैं। और हाँ, अब मैं इसी पे बात आने वाला था, जो ऑफलाइन मार्केट होता है इसमें आपके पैसे बिल्कुल भी सेफ़ नहीं होते हैं। मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, इसमें आपका पैसा बिल्कुल भी सेफ़ नहीं होता। अगर आपने प्रोडक्ट खरीद लिया तो आपको समझ लो कि आपके पैसे गए, अब आपको प्रोडक्ट लेना ही पड़ेगा और या तो आप एक्सचेंज भी नहीं करा सकते हो। अगर आप एक्सचेंज के भी बहुत कम चांस होते हैं, अगर आप एक्सचेंज करवाने जाते हो तो वो कुछ इस तरीके से बात करते हैं कि दिखा दो या फिर क्या प्रॉब्लम हो गई है, मतलब आप जो भी प्रॉब्लम होगी ना वो आप ही के ऊपर टालने की वो कोशिश करते हैं ताकि उनका नुकसान ना हो जाए, वो कुछ इस तरीके से करते हैं। और online में मैं ये बात कर रहा था कि जो आपका जो जो आपका पैसा होता है वो बिल्कुल ही सेफ़ होता है। अगर आप कोई सी प्रॉब्लम हो जाए आप उसको रिटर्न कर सकते हो, रिफ़ंड कर सकते हो, आपके पैसे बिल्कुल सेफ़ होते हैं, आपके पैसे बिल्कुल भी कहीं नहीं जाते हैं। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो रिटर्न हो जाएगा आपका प्रोडक्ट और या फिर रिफ़ंड भी हो सकता है, ठीक है। और ऑफलाइन में क्या होता है, अगर आप कोई सा भी प्रोडक्ट आपको चाहिए आपको तो आपको उसे मैनुअली लेके मतलब लेने जाना पड़ता है, या किसी चीज़ से भी जाओ, कहीं पे भी जाओ, कितनी भी दूर पे जाओ, आपको सिर्फ जाना पड़ेगा उसको लेने के लिए, ठीक है। और online में क्या है कि आपको घर पे डिलीवर हो जाता है, बस इसी चीज़ के वो ज़्यादा पैसे लेते हैं आपसे जो online वाले। और ये भी काफ़ी सारे बेनिफिट है इसके, जो कि वो दस दिन के अंदर रिटर्न कर लेते हैं, रिफ़ंड कर लेते हैं, इस बात के वो पैसे इसी हिसाब से लेते हैं। इसीलिए online का जो जो प्राइस होते हैं वो इसलिए थोड़ा सा हाई होता है और उसमें टैक्सेस जुड़े रहते हैं। तो ये सब बेनिफिट है online के। और offline का ही मैं अभी आपको बेनिफिट मैं दिखाता हूँ आपको। वैसे तो एक मैंने बता दिया कि इसमें आपको प्राइस कम मिल जाएगा offline में, ठीक है। और offline में क्या है कि कोई सा भी प्रोडक्ट आप बिल्कुल मैनुअली सामने से आप देख कर उसको लेते हो, फिर आप उसको बाय करते हो, ठीक है। तो online में ऐसा नहीं हो पाता है। Online में आपको सिर्फ इमेज देखना पड़ता है, उसके वीडियोस देखने पड़ते हैं, रिव्यूज़ देखने पड़ते हैं, इस तरीके से हम करके देख के फिर हम उसे अपने घर पे डिलीवर करवाते हैं। और offline में आपको वहाँ पे देखना पड़ता है, ठीक है। तो वहाँ पे कोई इमेज नहीं दिखाया जाता, वहाँ पे आपको सामने दिखाया जाता है, तो ये एक बेनिफिट होता है। बाकी आपको मैं आपको एक लास्ट और मैं आपको बताता हूँ, आपको जैसे कोई भी सा भी जैसे कोई सा भी प्रोडक्ट आप खरीदते हो तो ऐसा क्या होता है कि जैसे मेरे साथ कल हुआ था, जैसे मैं एक कीबोर्ड में लेकर आया तो यहाँ पे अभी रखा हुआ मैं आपको दिखा दूंगा। तो मैंने उनको बोला कि भाई इसको खोल के दिखा दो, तो वो बोल रहे थे खोल के नहीं दिखाएंगे सर, हम आपको अगर आप इसको बाय करते हो तब हम इसको खोलेंगे, ठीक है। इसका जो सील होती है तब उन्होंने ओपन किया था। तो मैंने उनको बोला चलो मेरे को इसको लेना ही है तो आप इसको ओपन कर दो, तब जाके उन्होंने ये ओपन किया था। और online में क्या होता है कि अगर आप इसको घर पे मंगा भी लेते हो, सील भी ओपन कर लेते हो, कुछ भी कर लेते हो, अगर कोई भी चल रहा है नहीं चल रहा फिर भी ये रिटर्न हो जाता है। Online का ये बस यही बेनिफिट है, इसलिए online जो market है बहुत तेज़ी से ऊपर ग्रो कर चुका है offline के मामले में। दोस्तों यही थी आज की इस video में, और मैं आपको दिखाता हूँ मेरा जो कीबोर्ड है वो कौन सा है। और मेरे पास वो बहुत सारे कीबोर्ड दिखा रहा था, तो मेरे पास एक पहले से जो ऊंचे से बटन वाले होते हैं तो वो मेरे पास कीबोर्ड था, बट अब मैं नहीं यूज़ करना चाहता। उस पर बटन्स की जो जो प्रॉब्लम आती है बहुत ज़्यादा हो जाती है। जब एक टाइम से जब वो बहुत पुराना हो जाता है कीबोर्ड तो वो बंद मतलब जो बटन होता है वो दबना ही बंद कर जाता है। मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा कीबोर्ड है। तो देखिए दोस्तों ये है डेल का कीबोर्ड और मल्टीमीडिया कीबोर्ड है। और ये मैंने देखा था कि मेरे को मैंने इसको यूज़ किया हुआ था पहले भी, तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगा था इसको यूज़ करने में। इसके बटन भी है काफ़ी छोटे से होते हैं, बिल्कुल लैपटॉप जैसे होते हैं, जैसे लैपटॉप के अंदर होते हैं उस तरीके से इसमें कीबोर्ड होते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे इसको ओपन करके दिखाता हूँ। देखो यही सील है। तो ये उसने कब इसे ओपन किया था, जब मैंने उसे पैसे पे कर दिए थे और तब इसने ओपन करके दिया था उस शॉपकीपर ने। तो मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, इसका प्राइस टैग भी देखो नौ सौ निन्यानवे रुपये है, कुछ बहुत ज़्यादा ही लिखा हुआ है, लेकिन ये मुझे मिल गया था छः सौ रुपये के अराउंड मुझे मिल गया था। और अगर मैं Online लेता तो शायद मेरे को थोड़ा सा और पचास रुपये, सौ रुपये ज़्यादा मेरे को ही मिलता। लेकिन अब क्या है कि मैं इसको वापस नहीं कर सकता। लेकिन अगर ये online में मंगाता तो इसको मैं वापस कर सकता हूँ, अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो। तो ये है हमारा कीबोर्ड डेल का, ठीक है। तो इसके जो बटन है काफ़ी काफ़ी स्मूथ है और बहुत जल्दी हल्के से प्रेस करते ही है प्रेस हो जाते हैं और काफ़ी अच्छी टाइपिंग भी होती है, क्योंकि मेरा जो एक्सपीरियंस है वो इसके ऊपर बहुत ही अच्छा है। मैंने इस पर मैं मतलब मैंने इस कीबोर्ड को मैंने पहले भी बहुत ज़्यादा मैंने इसको चला रखा है, काफ़ी अच्छी टाइपिंग हो, हो जाती है इसके ऊपर। क्योंकि मेरा जो कीबोर्ड था वो 2013 का था, एच सी एल कंपनी का, वो बड़े बड़े की बटन्स वाले आप जानते होंगे, वो अक्सर हर किसी के पास होता है। तो वैसा कीबोर्ड मेरे पास था, तो आखिरकार उसने दम तोड़ दिया आज, तो मतलब कल ही तोड़ दिया था, तो मैं इसको लेके आ गया था उसके बाद। फिर अभी भी रखा हुआ है वो, लेकिन बहुत गंदा हो चुका है, कई बटन उसके काम नहीं कर रहे और बिल्कुल डेड होने के कागर पे आ गया है वो। और ये यूएसबी टाइप है, वो वाला जो कीबोर्ड है वो पी एस टू कीबोर्ड है और ये यूएसबी है। तो जो यूएसबी होता है काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर जाता है, बहुत प्लग एंड प्ले होता है ये। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर देना, शेयर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों मैं बहुत टाइम से अपने चैनल पे मैं गायब था, मतलब लगभग मुझे एक महीने होने जा रहे हैं। तो आपसे मैं शायद मैं दोबारा से मैं कंटिन्यू करूँगा अपने चैनल पे, और मेरे वन के सब्सक्राइबर्स भी हो चुके हैं हमारे चैनल पे। तो दोस्तों वीडियो के आप नीचे कमेंट किया करो और हमारे कम्युनिटी टैब में आप आके बता दिया करो, कोई से भी किसी भी टॉपिक पे अगर आपको वीडियो बनवाना हो तो मुझे आप सजेस्ट कर सकते हो। मैं अगर हो सके तो मैं कोशिश करूँगा उसके ऊपर वीडियो बनाने की। दोस्तों आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
In your space, just my luck. Push me away, you understand. There's nothing left to say.